Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। आज मेरे बाल पूरे फ्रिजी फ्रिजी हैं, क्योंकि अभी बाल को धुलना है, बहुत दिन हो गए बाल को धुले हुए। तो चलिए जब है तो हाँ मेरा intro. Hi everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। तो आज का video है एक skin care, हाँ skin care बोल सकते हैं। मीन्स मैं आप लोगों को बताती रहती हूँ ना कि मैं होममेड चीज़ें बहुत ट्राई करती रहती हूँ अपने फेस पे, तो जिसकी वजह से मेरा फेस बहुत ही अच्छा ग्लो रहता है, ग्लॉसी रहता है और कॉस्मेटिक चीज़ें बहुत कम यूज़ होती हैं, तो इसलिए थोड़ा मेरा फेस अच्छा रहता है। तो बस मैंने वो आज बनाया था, तो उसे अप्लाई किया और फिर उसका भी आ, सोचा कि उसे भी आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। होपफुली आप लोगों को अच्छा लगे, आ, आप लोगों के भी यूज़ में आए, आप लोग उसे यूज़ कर सकते हैं। ये हर आ, मतलब सबकी skin पे सूट होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है जैसे skin पे नहीं सूट होगा। तो मैंने बहुत सारी बक बक कर ली, अब चलिए video स्टार्ट कर लेते हैं। और हाँ, एक और इसमें रेसिपी भी मैं अच्छी सी ऐड कर दे रही हूँ, जो कि है methi paratha, बहुत ही यम्मी वाला बना था। तो <laughs> आप लोग भी ट्राई करिए, अगर आप लोग को अच्छी लगती हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा कि आप लोगों को कैसा लगा था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं video, और पहले फेस पैक देख लेते हैं कि क्या है, उसके बाद देख लेंगे पराठा। तो let's start it. तो सबसे पहले यहाँ मैंने एक बाउल लिया हुआ है, उसमें हम डाल देंगे एक चम्मच चीनी। सिर्फ एक चम्मच ही मैंने डाला हुआ है। आपको अगर नेक पे और हैंड पे अप्लाई करना है तो दो चम्मच डाल लीजिए। तो एक चम्मच चीनी डाला है और अब डाल देंगे एक चम्मच honey. honey मैंने यहाँ पतंजलि का यूज़ किया हुआ है, तो इसे भी हम डाल देंगे। और इसमें हम डाल देते हैं आधा छोटा चम्मच नींबू का रस और इसे हम मिक्स कर लेंगे। ऐसे हाथों से ही मिक्स कर लीजिए या चम्मच से मिक्स कर लीजिए। तो जो हमने नींबू डाला था ना, तो जो उसका छिलका है कवर, उसमें ही हम ऐसे डिप करके और इसे अपने फेस पे अच्छे से हम अप्लाई कर लेंगे। ऐसे आप देख सकते हैं। तो यहाँ मेरी skin पे कुछ भी नहीं लगा हुआ है, कुछ भी नहीं लगा हुआ है। आप, आपको मेरी skin दिख रही होगी, बिल्कुल क्लीन एंड क्लियर है। तो मैंने इसे अपने फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लिया और पहले थोड़ा लगेगा आपको कि बहुत चिपचिप हो रहा है, लेकिन बाद में ये बहुत ही अच्छा हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा। आप ऐसे नींबू के छिलके से ना उसे रगड़ते रहिए, रगड़ते रहिए। <laughs> और ये देखिए इसकी बदमाशी, मैं जब भी video बनाती हूँ इसकी बदमाशी शुरू हो जाती है। तो इसे पंद्रह मिनट तक रब करके इसे सो, ये रहा रिज़ल्ट। आप देख सकते हैं मेरी स्किन कितनी अच्छी और मतलब सॉफ्ट हो गई है। बिल्कुल क्लोजली आपको दिखा रही हूँ मैं। हर जगह नोज़ एरिया या चिक चिन कहीं भी हो मतलब बहुत ही क्लियर और बहुत अच्छा रिज़ल्ट आता है। आ, सब चीज़ का अच्छा ही रिज़ल्ट आता है ऐसा <laughs> मैं नहीं बोलूँगी किसका। मतलब कुछ चीज़ें हैं जो आपकी स्किन को बहुत अच्छे से तरीके से सूट कर जाती हैं और कुछ चीज़ें होती हैं जो नहीं सूट करती हैं। तो अपनी स्किन के ऊपर होता है आ, किसी किसी की स्किन पे सब कुछ सूट हो जाता है और किसी को कुछ इफ़ेक्ट हो जाता है। तो ये तो इसमें इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है जो आपकी स्किन को सूट ना हो आ, सब कुछ सूट हो जाएगा और अच्छा भी है। तो आप भी एक बार ट्राई करिएगा और अगर आप लोग को पसंद आए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं पराठा और उसे भी देख लेते हैं। तो मैंने यहाँ हाफ़ के जी तक मेथी लिया हुआ था और उसे अच्छे से धुल के बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया है। इसमें बीच बीच में कुछ मोटी डंठी रहती है उसकी, उसे हम हटा देंगे और सिर्फ़ पत्ती जो होती है उसे कट कर लेंगे। तो यहाँ मैंने लिया है हाफ़ कटोरी मैदा और पूरा एक कप एक कटोरी आटा, गेहूँ का आटा। मैदा इसमें ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो आप डालिए। तो अब यहाँ डाल देते हैं नमक स्वाद अनुसार, थोड़ी सी हल्दी, बिल्कुल छोटी चम्मच, और थोड़ा सा आधा छोटा चम्मच गरम मसाला। गरम मसाला भी ऑप्शनल है। फिर डाल देते हैं आधा छोटा चम्मच रेड चिली पाउडर। यहाँ मैंने ग्रीन चिली नहीं यूज़ की है, रेड चिली यूज़ की है। आप चाहें तो ग्रीन चिली डाल दीजिए। और अब ले लेते हैं अजवाइन, इसे भी डाल देते हैं। और ये है थोड़ा सा जीरा जीरा को भी डाल देंगे इसमें। तो अब इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच तक रिफाइंड ऑयल। और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। दो चम्मच मैंने यहाँ डाला है। तो इससे क्या होगा ना, हमारी जब हम पराठा इसे बनाएँगे तो बहुत ही अच्छे से ये एक दूसरे में बाइंड हो जाएगा, अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक टाइट आटा लगा के तैयार कर लेंगे। आटा हमारा बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं, मीडियम साइज़ का हो, होना चाहिए। जैसे हम नॉर्मल पराठा अपना बनाते हैं ना, वैसा हमारा पराठा का आटा होना चाहिए। तो यहाँ मैंने अपने आटे बना लिए हैं और इसे ढक के पंद्रह मिनट रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं। पंद्रह मिनट बाद हम इसे तो फिफ्टीन मिनट्स हो चुके हैं। तो अब अपना आटा हम देख लेते हैं और यहाँ देखिए कितना अच्छा सॉफ्ट सॉफ्ट आटा हो गया है ना हमारा। तो अब हम इसमें से छोटा सा एक टुकड़ा ले लेंगे। जितना हम पराठा बनाते हैं उतना ही लेंगे, बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रहना चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रहना चाहिए, क्योंकि पतला होगा तो क्या होगा ना, तुरंत जल जाएगा और जो हमारी मेथी है वो अच्छे से पक नहीं पाएगी।
तो एक छोटा सा हम बॉल के साइज़ का टुकड़ा ले लेते हैं और इसमें हम थोड़ा सा लगा लेते हैं सूखा आटा। या तो आप आप सूखा आटा लगा लीजिए या इसके ऊपर आप ऑयल डाल दीजिए। तो अब हम इसे एक छोटा सा एक रोल बना लेंगे, छोटा सा, जैसे मैं बना रही हूँ वैसे आप आप देखते रहिए। बहुत ज़्यादा पतला ना करें, छोटा सा ही ऐसा बना लेंगे बस। और अब इसके ऊपर हम घी अप्लाई कर देते हैं। आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं। तो इसमें हम लगा देंगे थोड़ा सा घी। जितना आपको अप्लाई करना है उतना आप लगा सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो पूरे इसके बीच में हम ऐसे अप्लाई कर लेंगे और इसे अब हम ऐसे स्ट्रिप्स में कट कर लेंगे। यहाँ मैं जैसे कट कर रही हूँ ना, वैसे वैसे आप भी ऐसे स्ट्रिप्स में कट कर लीजिए। कुछ अलग तरीके का बना रही हूँ। वैसे आप चाहें तो ऐसे ही बना लीजिए, गोल पराठा जैसा बना के और इसे आप सेक सकते हैं। नहीं तो कुछ अगर डिफरेंट करना है तो ऐसे कर लीजिए जैसे मैं बना रही हूँ। बस अब मतलब बनाने का तरीका है, मन है, टाइम है तो आप ऐसे बना लीजिए, नहीं है तो जस्ट ऐसे रोटी जैसा बना के और हम घी लगा के सेक लेंगे। तो यहाँ मैंने ऐसा बना लिया। अब इसे हम रोल कर लेंगे, जैसे लच्छा पराठा बनाते हैं ना, सेम वैसे ही बनाया हुआ है। तो अब इसे रोल कर देंगे और नीचे का पोर्शन है उसे अच्छे से दबा के एक दूसरे में अटैच कर देंगे। और अब थोड़ा सा आटा लगा के हम इसे गोल बना लेते हैं। बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रहे, जैसा मैंने पहले आपको बताया था, बहुत ज़्यादा पतला ना करें। तो अब थोड़ा थोड़ा इसे बेल लेते हैं। तो हमारा पराठा बन के रेडी है, आप देखिए। तो तवा मैंने रख दिया था पहले ही गर्म होने के लिए। तो यहाँ मैंने लोहे वाला तवा यूज़ किया है। आप चाहें तो नॉन स्टिक वाला भी यूज़ कर सकते हैं। नॉन स्टिक में क्या हुआ, थोड़ा सा टाइम लगेगा पकने में। मैं, मुझे तो ऐसा ही हो, मतलब फील होता है कि नॉन स्टिक में थोड़ा सा टाइम लगता है पकने में और इस वाले तवे में ना थोड़ा फास्ट हो जाता है। तो बस दोनों साइड से हम इसे अच्छे से सेक लेंगे और इसके दोनों साइड में घी अप्लाई करके इसे हम पकने तक सेक लेते हैं। तो हमारे पराठे दोनों साइड से अच्छे से सिक चुके हैं और ये देखिए इसका बिल्कुल ओरिजिनल कलर। आ, मैं वीडियो बनाते टाइम ना इसकी फ्लैश लाइट बंद कर देती हूँ तो अच्छा इसका कलर आता है। तो दोनों साइड से अच्छे से हम सेक लेंगे और इसे हटा देते हैं और एक दो ऐसे ही बना लेंगे हम। तो अब इसमें हम लगा देते हैं लास्ट में बटर, बटर अप्लाई कर देंगे। आपकी मर्ज़ी, अगर बटर है तो आप लगाइए, नहीं है तो don't worry, कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। है मेरे पास तो मैंने लगा दिया था।
सो ये रहा हमारा मस्त methi paratha और ये बटर। मैंने बोला ना, अगर है तो लगा दीजिए, नहीं है तो कोई बात नहीं। अब इसे थोड़ा सा हम क्रम्बल कर देते हैं। आ, बहुत गर्म था मेरा तो हाथ जल जा रहा था, लेकिन सिर्फ थोड़ा सा मैंने रेस्टोरेंट टच देने के लिए ऐसा क्रम्बल किया, नहीं तो अदरवाइज़ आप ऐसे ही खा लीजिए। <laughs> मैं ऐसा कर रही थी ना, मेरा तो पराठा ही चूरमा बन गया, पराठा वो था ही नहीं। <laughs> फिर मैंने छोड़ दिया, बस ऐसे ही बना बना के सबको दे रही थी और सब लोगों ने बहुत ही एंजॉय किया। और अगर आप लोग को भी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा।
सो, बस यही था आज का वीडियो जो आप लोगों ने देखा। और फिर से अगर आप लोग को मेरी वीडियो अच्छी लगती हो, पसंद आती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आप लोग को कुछ सजेशन देना है तो आप मुझे कमेंट करके भी बता सकते हैं। तो बस यही था आज का वीडियो, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।